Good evening friends, my name is Raj and you are watching your favourite channel Raj Technical Analysis. आज का डेट है 12 अगस्त 2022। आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर मंथली प्रीव्यू करेंगे, रिलायंस क्या करना चाहिए, कोल इंडिया पे जहाँ पे मेरे सारे सब्सक्राइबर बहुत अच्छे खासे प्रॉफिट में है। फिर बात करेंगे खादिम, अगेन मेरे सब्सक्राइबर प्रॉफिट में। अगर आप मेरे वीडियो रेगुलरली देख रहे हैं खादिम में सपोर्ट रेजिस्टेंस का ख्याल रखना है तो आप देख लो आपने कितनी बार प्रॉफिट लिया रहेगा। फिर बात करेंगे एसबीआई बैंक, जो मैं आपको हमेशा बोलता हूँ सपोर्ट रेजिस्टेंस क्यों ज़रूरी है। फिफ्टी टू वीक हाई जाने के बाद 400 के लेवल पे आया था और अगेन ऑलमोस्ट अपने 52 वीक हाइज पे है, तो क्या करना चाहिए, तो सा वीडियो पूरा देखिए। पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं टिप्स मिलता है जो आपको शेयर एनालिसिस करने में काफ़ी मदद करता है। साथ में आप कोई भी कंपनी के ऊपर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो जल्दी से मेरे कमेंट बॉक्स पे बताइए ताकि मैं उस पर जल्द से जल्द रिसर्च करके वीडियो बना सकूँ। बट वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको भी रेगुलर अपडेट मिलता रहे। मेरे चैनल की यूएसपी है कि मैं आपको डेट के साथ वीडियो बनाता हूं और आपको सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताने की कोशिश करता हूं। मेरे चैनल की दूसरी बड़ी यूएसपी ये है कि मैं यहाँ पे हर महीने आप लोगों के लिए मंथली प्रीव्यू भी अपडेटेड कराता हूँ। साथ में आप मेरी प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं, यहाँ पे भी मैंने आप लोगों के लिए कैटेगरी वाइज क्लासिफिकेशन किया हुआ है। अब बात करेंगे आज हम लोग जिन चार शेयर्स के ऊपर मंथली प्रीव्यू कर रहे हैं। सबसे पहले बात करेंगे रिलायंस। रिलायंस कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पर जरूर देखिए। रिलायंस का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था अट्ठाईस जून दो हज़ार बाईस को, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी two five two seven point seven zero. अगर आपने वो वीडियो अच्छे से सुना रहेगा, वहां पे क्लियरली बोला था भाई 200 डे ईएमए के ऊपर आ गया है, बट एज पर जो चार्ट है थोड़ा सा अलर्ट रहने की भी ज़रूरत है, और वही हुआ। वो अपने सपोर्ट टू के लेवल के पास ऑलमोस्ट गया और वापस आया। तो रिलायंस का जब मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था, सपोर्ट वन दिया था 2200 पे, सपोर्ट टू 2400, सपोर्ट थ्री 2600, रेजिस्टेंस वन 2600, रेजिस्टेंस टू 2800 और रेजिस्टेंस थ्री 3000 पे। रिलायंस आज के डेट पे 12 अगस्त 2022 इसकी जो क्लोजिंग है two six double three point double zero है। सपोर्ट वन डबल टू सेम है twenty two hundred, support two twenty four hundred, support three twenty six hundred, resistance one twenty six hundred, resistance two twenty eight hundred और रेजिस्टेंस थ्री ए थ्री थाउजेंड का हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे two six four one point three five है। रेजिस्टेंस वन जो मैंने पिछले बार आपको वीडियो बनाया था दो हज़ार पाँच सौ सत्ताईस पे था, दो हज़ार छः सौ तक गया और वापस वो दो हज़ार चार सौ के लेवल के नीचे आया। मैं आपको हमेशा बोलता हूँ एटी परसेंट शेयर्स हैं सपोर्ट रेजिस्टेंस पे काम करते हैं। अगर आप मेरे वीडियो रेगुलरली देख रहे हैं, रिलायंस का जब कोरोना के टाइम पे ऑलमोस्ट हज़ार के लेवल पे आया था वो, जिन लोगों ने भी बाई किया रहेगा उनके पैसे ऑलमोस्ट डबल से भी ज़्यादा हो गए हैं। जिन लोगों ने अठारह सौ के लेवल पे, अगर आपको याद होगा मैंने फिर से सजेशन दिया था अठारह सौ के लेवल पे आप इसे बाई कर सकते हैं। जिन लोगों ने भी बाई किया है वो अभी भी प्रॉफिट में है और जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस का ख्याल रख रहे हैं वो शॉर्ट टाइम ट्रेडर में बहुत अच्छा पैसा अर्न कर रहे रहेंगे। फिर बात करेंगे कोल इंडिया।
कोल इंडिया कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। कोल इंडिया का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 28 जून 2022 को, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी 186.40, support 1 was 160, support 2 170, support 3 180, resistance 1 was also 180, resistance 2 190, resistance 3 200 पे कोल इंडिया आज के डेट पे 12 अगस्त 2022 इसकी जो क्लोजिंग है 221.65, support 1 180, support 2 200, support 3 220, resistance 1 220, resistance 2 240 और रेजिस्टेंस 3 260 पे। हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे 226.80 और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है 176.60 है। कोल इंडिया अगर आप मेरे वीडियो रेगुलरली देख रहे हैं 156 के लेवल पे मैंने आपको बोला था आंख बंद करके बाई करना, जिन लोगों ने भी वहां पे बाई किया उन्हें अभी तक बेचने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी होगी। मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, मैं यहाँ पे अपने चैनल के थ्रू कभी भी बाई या सेल के रिकमेंडेशन नहीं देता, बट जब भी, भी सजेशन देता हूँ जब मैं खुद 10,000% श्योर होता हूँ, ताकि मेरा सजेशन सुनकर किसी भी इंसान का नुकसान नहीं होना चाहिए। बात करेंगे खादिम के बारे में। खादिम कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। खादिम का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 28 जून 2022 को, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी 192.30, support 1 was 160, support 2 175, support 3 190, resistance 1 205, resistance 2 220 और रेजिस्टेंस 3 दिया था 235 का। खादिम आज के डेट पे 12 अगस्त 2022 इसकी जो क्लोजिंग है 243.30 है, सपोर्ट 1 180 पे, support 2 200, support 3 220, resistance 1 240, resistance 2 260 और रेजिस्टेंस 3 280 पे। हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे 262 रुपीज़ है। सारे टारगेट अचीव है खादिम के। लास्ट तीन महीने के सिर्फ आप मेरे वीडियो देखिए, तीन बार के तीन वीडियो अगर आपने देखे होंगे खादिम में आपने अच्छा पैसा अर्न किया रहेगा। लोएस्ट अगर आप इसका देखेंगे 182.95 है, पिछले बार भी 190 के लेवल पे था, वहीं पे सपोर्ट दिया था। देखिए यहाँ पे मैंने कॉमन नहीं रखा है कि रेजिस्टेंस 3 भी 190 और सपोर्ट 1 भी 190। मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, मैं यहाँ पे आपको जो भी सपोर्ट और रेजिस्टेंस देता हूँ, अपडेटेड कराता हूँ, वो एज पर चार्ट्स और एज पर कैंडल स्टिक्स होता है। इसके लिए आपको 80% काम करते हुए दिखेंगे। फिर बात करेंगे SBI bank. SBI bank company क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। एसबीआई बैंक का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 28 जून 2022 को, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी 464.25, support 1 was 400, support 2 450, support 3 500, resistance 1 500, resistance 2 550 और रेजिस्टेंस 3 600 पे एसबीआई बैंक आज के डेट पे 12 अगस्त 2022 इसकी जो क्लोजिंग है 530.70 है, support 1 400, support 2 450, support 3 500, resistance 1 500, resistance 2 550 और रेजिस्टेंस 3 600 पे। हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे 546.50 है और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है 458 रुपीज़ है। तो जो भी एसबीआई बैंक के मेरे वीडियोस रेगुलरली देख रहे हैं, 200 के लेवल के नीचे जब था तब भी, भी मैंने आप लोगों को कहा था कि भाई 300 का तो टारगेट ये कभी भी अचीव करेगा। आप अगर शॉर्ट टाइम ट्रेडर हैं, आंख बंद करके इस पे पैसा लगा सकते हैं। जिन लोगों ने मेरी बात मानी होगी उनके पैसे तो ऑलमोस्ट डबल हो ही चुके हैं, डबल से भी ज़्यादा हो चुके हैं। और जो अभी सपोर्ट रेजिस्टेंस पे खेल रहे हैं 52 वीक हाइस के बाद अगर आप देखेंगे ऑलमोस्ट 400 के लेवल पे आया था, 400 से उसने फिर से रिवर्सल ले लिया और आज अगेन 52 वीक हाइस पे। तो जिन लोगों के पास शेयर है वो होल्ड कीजिए और जो लोग खरीदना चाहते हैं थोड़ा करेक्शन का वेट कीजिए। मैं आपको हमेशा बोलता हूँ फिफ्टी टू वीक हाइज के पास शेयर्स में कभी भी किसी को भी सजेशन नहीं देता हूँ। द रीज़न इज़, देखो 80% शेयर्स जो है 52 वीक हाइज के पास आने के बाद रिवर्सल लेते हैं, सिर्फ 10% शेयर ऐसे हैं कि जो और ऊपर जाएंगे। बट जो मैं आपको हमेशा बोलता हूँ डिसिप्लिन मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने वो डिसिप्लिन मेंटेन किया शेयर मार्केट में तो आपको प्रॉफिट होने से कोई रोक नहीं सकता। मैंने आपको एक लाइन आपको हमेशा मेरी याद रहेगी, डर और लालच से आपको ट्रेड नहीं करना है। आपको ट्रेड जो करना है बहुत अच्छे सोच समझ कर सपोर्ट लेवल पे बाय, रेजिस्टेंस से नीचे आते ही सेल और सपोर्ट पे आने तक का वेट करने का। अगर आप में पेशेंस लेवल आ गया, लिख के ले लो भाई, आपको प्रॉफिट होने से कोई रोक नहीं सकता। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे। अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। जैसे मैं आपको सपोर्ट कर रहा हूँ सही सपोर्ट और रजिस्टेंस देकर, उस तरह आप भी मुझे सपोर्ट कीजिए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आगे आपके फैमिली फ्रेंड्स पर फॉरवर्ड कीजिए ताकि ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन उन तक भी पहुंच सके। Thank you so much, have a.